एक स्वर ये उठा है कि सरकार को इन साड़े कामों की इतनी जन्दी क्या है सब चीजे एक साथ क्यों कर रहे हैं ऐसा भाव भी लोगों के बातों में साता है मैं शुरुवात में सिमान सरवेश्वर दयाल चक्षिना जी की एक कविता को उस गुरुप करना चाहूँगा और वही शायद हमारे समस्कार भी है हमारी सरकार का स्वभाव भी है सिमान सरवेश्वर दयाल जी ने अपनी एक कविता में लिखा है लीक पर वो चले जिन के चरण दुर्बल और हारे हैं हमें तो जो हमारी यात्रा से बने हमें तो जो हमारी यात्रा से बने ऐसे अनिर्मित पत ही प्याने लेकिन अगर हम उसी तरीके से जलते हैं जिस तरीके से आप लोग चलते थे उसी रास्ते से चलते जिस रास्ते के आपको आदत हो गई थी तो शायद सत्तर साल के बाद भी इस देश में से आर्टिकल 3.17 नहीं है आपी के सौर तरीके से चलते हैं तो मुस्लिम बहनों को तीन तराक की तलवार आज भी दराती रहती हैं अगर आपी के रास्ते चलते तो नाबालिक से रेप के मामले में फांसी की सजा का कानून नहीं प्लाएं अगर आपी के सोच के साथ चलते हैं तो राम जन्र भूमी आज भी दिवादों में रहती अगर आपी की सोच होती अगर आपी की सोच होती तो करतार पूर साहब करिडोर कभी नहीं बन पाता खूब परदा है खूब परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे हैं खूब परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे हैं साथ छुपते भी नहीं खूब परदा है सामने हाते भी नहीं खूब परदान प्रोड़ को